हेलो फ्रेंड्स, सबका दिन मंगलमय हो। Happy Cooking Moments में आज हमने इलेक्शन डे पे बहुत ही हेल्दी रेसिपी बनाई है, पूरी सब्जियों से भरी हुई है। तो फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई करिएगा, चैनल सब्सक्राइब करिएगा अगर पसंद आए तो। और ये झटपट बन जाती है, इसलिए इलेक्शन वोटिंग करने के आने के बाद फिर मैंने इसे बनाया था। तो एक कप, एक बॉल सूजी लेना है, तो महीन वाली सूजी लेनी है, मेरी सूजी मोटी है तो उसको ग्राइंड कर लेंगे थोड़ा। तो देखिए अभी वोट करके आई हूँ, तो लाइन लंबी थी तो बहुत टाइम लग गया। तो सब्जियाँ मैंने पहले ही इसीलिए काट ली थी कि शायद देर हो जाए। प्याज है, शिमला मिर्च और गाजर को मैंने ग्रेट कर लिया है। प्याज शिमला मिर्च को बारीक काट लिया था और धनिया पत्ती भी काट ली थी, फ्रिज में रख गई थी। तो ये सूजी हमने आधे मिनट के लिए लगभग ग्राइंड कर लिया है। तो एक बाउल में सूजी डालेंगे और सारी सब्जियाँ ऐड करेंगे, दही ऐड करेंगे, प्याज, शिमला मिर्च, गाजर ऐड कर दिया है। लहसुन को भी हम काट लेंगे। तो लगभग तीन लहसुन की कलियाँ ली हैं, ऑप्शनल है, आप चाहें तो लहसुन स्किप कर सकते हैं। डाला है जीरा। ये खीरा हम ये लास्ट में डालेंगे, इसको मैं पहले करके नहीं गई थी, नहीं तो बहुत पानी छोड़ देता है। तो खीरे को मैंने अभी ग्रेट किया है, लहसुन को भी काट लिया अभी, और हरी मिर्च दो थी उसको काट लिया काट लिया था, अदरक ग्रेट करके डाल दिया है। और खीरा जो अभी मैंने ग्रेट किया है बिना पानी निकाले ही इसको हम ऐड कर देंगे और छिलके के साथ ही खीरे का इस्तेमाल को ग्रेट करेंगे। डालेंगे नमक टेस्ट के अनुसार। और फिर आधा बाउल दही मैंने ली हुई है, इसमें घट खट्टी दही भी हो थोड़ी बहुत तो चल जाती है। धनिया पत्ती ऐड कर दिया है। थोड़ा सा काश्मीरी मिर्च, इसकी बजाय चिली फ्लेक्स भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा ये गाढ़ा लग रहा है तो इसको मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड किया है। इन सारी चीज़ों को मिक्स करके 20 मिनट के लिए रख देंगे, क्यों रेस्ट होने के बाद ये थोड़ा और भी गाढ़ा होगा। सूजी पानी एब्जॉर्ब करेगी तो मिश्रण हमारा और गाढ़ा हो जाएगा। अब 20 मिनट के बाद आप चाहें तो eno डालें, मैंने Baking soda डाला है एक पिंच डालेंगे, लगभग एक डेढ़ टीस्पून तेल डाला है। सारी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। अगर पानी की ज़रूरत हो तो पानी ऐड कर लेंगे।
तो थोड़ा सा बैटर हमारा गाढ़ा लग रहा है तो थोड़ा सा लगभग एक टेबल स्पून और पानी ऐड किया है। तो पानी आप थोड़ा थोड़ा करके ऐड करें, इस कंसिस्टेंसी का होना चाहिए। मैं बैटर को appe मेकर में बना रही हूँ, आप चाहें तो उसको कढ़ाई में भी फ्राई कर सकते हैं। कैविटीज़ में मैंने थोड़ा सा तेल डाला है और ब्रश से फैला दिया था और थोड़ा थोड़ा मिश्रण लेकर के इसमें भर देंगे। तो सारी कैविटीज़ भर गई हैं। अब इनको ढक देते हैं, दो मिनट के बाद फिर चेक करेंगे। तो बनने में लगभग दस मिनट लग जाता है। थोड़ा थोड़ा तेल ऊपर से और ऐड करेंगे। इसमें सब्जियाँ बहुत है, जैसा कि आपने देखा है, बहुत ही हेल्दी ब्रेकफास्ट है ये। आप चेक कर लेते हैं, ऊपर का ड्राई हो जाए फिर हम पलटेंगे। थोड़ा सा अभी पलटने में दिक्कत हो रही है तो थोड़ा रुक करके पलटेंगे। बीच वाले थोड़े जल्दी कुक हो जाते हैं, साइड वाले थोड़ा टाइम लगता है। तो अब एक हमारे अप्पों को मैंने टर्न कर दिया था, थोड़ा सा तेल फिर से डाला है और फिर उसके बाद दोनों साइड से मैंने लगभग आठ मिनट के लिए या दस मिनट के लिए कुक कर लिया था। तो लीजिए हमारे appe अब तैयार हो गए हैं। तो फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई करिएगा। Thank you.